नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आपके साथ अमृता पांडे। सक्षमता परीक्षा देने वाले शिक्षकों का आज से अब Thumb impression और अंगूठे का मिलान शुरू होने वाला है। बता दें आपको कि पटना समेत कई जिलों में इसको लेकर सेंटर बनाए गए हैं, जहां शिक्षकों का Thumb impression और अंगूठे का मिलान किया जाएगा। इसके साथ ही 12 तारीख से 14 तारीख तक आंसर पे आपत्ति जताने के लिए समय दिया गया है समिति के द्वारा। इसके बाद 23 तक लगभग रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। पटना में Thumb impression और Biometric मिलान के लिए राजकीय बालक उच्च माध्यमिक विद्यालय राजेंद्र नगर में किया गया है। वहीं बता दें आपको कि परीक्षा में शामिल शिक्षकों को एडमिट कार्ड लेकर 11 बजे से शाम 5 बजे तक इसमें शामिल होना होगा। जिला कार्यक्रम पदाधिकारी ने पत्र जारी कर कहा है कि अपने प्रखंड के शिक्षक जो सक्षमता परीक्षा में शामिल हुए हैं, उनको संबंधित प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी एवं विद्यालय अवर निरीक्षक अपने लेखापाल, डाटा एंट्री ऑपरेटर और शिक्षकों के एडमिट कार्ड के साथ निर्धारित तिथि को राजकीय बालक उच्च माध्यमिक विद्यालय राजेंद्र नगर में उपस्थित रहें। इसके साथ ही आपको बता दें कि कहां और किस जगह पर वेरिफिकेशन के लिए सेंटर बनाए गए हैं। 9 मार्च को पटना सदर संपत चौक फतुहा में सेंटर बनाए गए हैं, जहां शिक्षकों की जांच होगी। वहीं 11 मार्च को मसौढ़ी धनरुआ पुनपुन, 12 मार्च को घोसवरी मोकामा, 13 मार्च को बाढ़ बेलछी, 14 मार्च को बख्तियारपुर खुसरूपुर दानियावा, 15 मार्च को फुलवारी नौबतपुर दानापुर विक्रम, 16 मार्च को मनेर बेहटा, 17 मार्च को पालीगंज दुल्हन बाजार, 23 मार्च से रिजल्ट जारी हो सकता है। बता दें आपको कि सक्षमता परीक्षा 6 मार्च को खत्म हो गई है। प्रदेश के 9 जिलों में कुल बावन कंप्यूटर परीक्षा केंद्र पर इन परीक्षा का आयोजन किया गया था। शिक्षा विभाग की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार दो लाख इक्कीस हजार दो सौ पचपन अभ्यर्थियों ने परीक्षा का फॉर्म भरा था। शिक्षकों का आंसर पर अगर किसी प्रकार की आपत्ति है तो समिति के द्वारा 12 तारीख से 14 तारीख तक का समय दिया गया है। आपत्ति दर्ज करने के बाद और आगे की सभी प्रक्रिया पूरी करने के बाद 23 फरवरी को रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। बता दें आपको कि नियोजित शिक्षकों ने, जितने नियोजित शिक्षक हैं सक्षमता परीक्षा में शामिल हुए थे, अब उनके Thumb impression और Biometric का मिलान शुरू हो गया है। इसके अलावा पटना समेत कई जिलों में केंद्र बनाए गए हैं जहां पे शिक्षकों के Thumb impression और Biometric का मिलान किया जाएगा। इसके बाद बता दें आपको कि शिक्षकों के आंसर की पे अगर किसी प्रकार की आपत्ति है तो 12 तारीख से 14 तारीख का समय समिति के द्वारा दिया गया है। इस समय में शिक्षक अपने आंसर की को लेकर कोई आपत्ति है तो वो जता सकते हैं। इसके बाद 23 मार्च को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।